गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। पिछले दो तीन दिन से आपको जीवन में दुख उत्पन्न होने के कारणों के बारे में बात की जा रही है। जिस तरह से व्यक्ति के शरीर से गंदगी चिपटी रहती है, वैसे ही व्यक्ति के शरीर से ये दुख चिपटे हुए रहते हैं। आप लोग देखते होंगे, किसी को कोई बीमारी लगती है तो वो बीमारी उसको अंदर से लगती है और अंदर से लगने के कारण उसके जीवन को चारों तरफ से घेर लेती है। आपको पिछले दिनों ये बताया गया है किस तरह से दुख अपने जीवन में काम को करते हैं। अब बात आती है कि इनका उत्तरदायित्व तो किसके ऊपर है। जो दुख आते हैं उसका उत्तरदायित्व तो किसके ऊपर है, उसका जिम्मेदार कौन है। संसार में अनेक ऐसी घटनाएं दिखाई देती हैं जो इंसान के साथ, प्राणियों के साथ घटती रहती हैं, परंतु स्थिति ये है कि आदमी अपनी जिम्मेदारी नहीं मानता, उन्हें अपनी कमी नहीं मानता, उसका आरोपण दूसरों के ऊपर करता है, अपने ऊपर उसकी जिम्मेदारी नहीं लेता। जबकि उसका जिम्मेदार और कोई नहीं होता, अपना ही आपा उसका जिम्मेदार होता है। बुराई होती कहीं है, पर जब अपने साथ आ जाती है तो अपने अंदर दिखाई देती है। दोबारा से समझिए, आपके अंदर बुराई नहीं है, बाहर की बुराई आपको दिखाई नहीं देगी, आपको तभी दिखाई देगी जब बुराई आपके अंदर आ जाएगी, उससे पहले आपको बुराई नहीं दिखाई देगी। अर्थात हम कमी दूसरे के ऊपर तो लगाते रहते हैं, पर अपने अंदर समाई हुई अपनी कमी को देखते हुए नहीं है, अपनी कमी को नहीं देखते, दूसरे की कमी को देखते हैं। मैंने अभी कहा, ऐसी कितनी घटनाएं हैं जो संसार में घटती रहती हैं, परंतु आदमी कभी भी अपने ऊपर नहीं लेता। अगर मैं फिर से कह रहा हूं, अगर आदमी खुद को जिम्मेदार बना ले कि मेरे कारण ये हुआ है, अगर मुझे किसी में बुराई दिख रही है तो वो बुराई उसमें नहीं है, मुझ में है। मैं यहां फिर से कह रहा हूं, इच्छाओं का गौण हो जाना ही मुक्ति है। इच्छाओं का गौण हो जाना ही मुक्ति है। यानी कि इच्छाओं को दबाना नहीं ना, इच्छाओं को दबाना नहीं है, इच्छाओं को शांत कर देना, यानी कि अंदर से ही इच्छा जागृति ना हो, उसी का नाम मुक्ति है, मुक्ति है। एक सज्जन व्यक्ति दरिद्रता का जीवन बिता रहा है और दूसरा व्यक्ति प्रसिद्ध कुकर्मी मौज का जीवन गुजार रहा है। परिश्रम करने वाला सीधा साधा किसान, टोकरी ढोने वाला मजदूर ठोकरे खाता फिर रहा है और दिन भर गंदी भद्दी, कैसा समझिए कि उन घटनाओं से वो गुजर रहा है जो बाह्य संसार की गंदगी है, उनको साफ कर रहा है। उसके अंदर एक गुदगुदी पैदा हो रही है कि दूसरों की संपत्ति का अपहरण करने की तरकीबें सोचना और उनके तिकड़म बनाना और उन का स्वामी बनना, रोब दोब घाटना, इस तरह की बातें वर्तमान समय में बहुत बढ़ गई हैं। और कारण लोगों के हृदय में भावना उत्पन्न होना, उसकी कमी हो गई है, उसकी कमी हो गई है। आत्मा परमात्मा, लोक परलोक, पुण्य पाप की बातें आज बिल्कुल निरर्थक साबित हो रही हैं, बिल्कुल निरर्थक साबित हो रही है। और मनुष्य एकमात्र आज अगर सबसे बड़ा कोई व्यक्ति के ऊपर पाप सवार है तो वो दो ही हैं। वो है सबसे बड़ा पाप है तो लोभ, सबसे बड़ा। सोचो, देखो, सबसे बड़ा अगर व्यक्ति की चेतना पर पाप हावी है तो वो है लोभ, पैसा, पैसा। आज स्थिति ये पैदा हो चुकी है, आदमी, दूसरे स्तर पर बोल रहा हूं, आदमी इतना कमजोर हो गया है अपनी इंद्रियों की तरफ से कि लीप जीभ की लपालपी, जीभ का चटोरापन, इंद्रियों का भोग, उस पर तो वो रसमलाई खाने के लिए कितना ही लुटाने के लिए तैयार है, परंतु सत्य पर लगाने के लिए तैयार नहीं है। लगाना तो बहुत बड़ी बात है, मानने के लिए भी तैयार नहीं है। अभी मैंने कुछ देर पहले कहा है कि आज आदमी के जीवन में भाव संवेदनाओं की कमी हो गई है, भाव संवेदनाओं की कमी हो गई है, और उसी के कारण पाप पुण्य, अच्छा बुरा, लोक परलोक, आत्मा परमात्मा नाम की कोई चीज नहीं रह गई। आत्मा का परमात्मा के बगैर अस्तित्व नहीं है। पुण्य का और पाप का भी जोड़ा है। अगर पाप ना होता तो व्यक्ति पुण्य नहीं करता, परंतु नहीं, आज उसको कोई समझ नहीं है। आदमी बेतहाशा होकर के पतन की तरफ को चलता हुआ चला जा रहा है। सोच करके देखो, ऐसी परिस्थितियों में जिसमें आज आदमी मात्र अपने स्वार्थ के साधन की दृष्टि पर ही अपनी दृष्टि को जमा करके रखता है, उसे और कुछ दिखाई नहीं देता। इसी प्रकार भावना के कारण मनुष्य और भी अनेक प्रकार के भ्रमों में पड़ करके अनुचित कार्य करने लग गया है। अपने दोष को दोष ना समझ करके और अपनी जिम्मेदारी को जिम्मेदारी ना समझ करके सिर पर दूसरे पर मढ़ने लग गया है। अपने उत्तरदायित्व को भी मैं फिर से कहता हूं, अगर मेरा उत्तरदायित्व है और मैं फेल हो गया तो उसका दोषारोपण भी मैं दूसरे के ऊपर मढ़ रहा हूं। आज आदमी अपनी वास्तविक स्थिति को नहीं समझ रहा। इस हानिकारक परिस्थिति से बचने के लिए हमको कर्म रहस्य का जो ज्ञान है उसको प्राप्त करना चाहिए। किस प्रकार हमारे शुभ अशुभ कर्मों का प्रभाव हमारी अंतरात्मा अथवा अंतर्मन पर पड़ता है, और वो कभी तो तुरंत और कभी बहुत समय बाद अपने फल को प्रकट करता है। हम सुख दुख देने वाले कर्मों की विवेचना तो करते हैं, ऐसा नहीं है कि हम उनकी विवेचना नहीं करते हैं, परंतु दोषारोपण दूसरे के ऊपर मढ़ने के कारण हम खुद को जिम्मेदार नहीं बना पाते। आप सोच करके देखिए, हम सुख दे, दुख देने वाले कर्मों को वे जो अभी तीन तरह के पीछे भी बताए गए थे, वो तीन तरह के होते हैं। पहले होते हैं सिंचित, दूसरे हैं प्रारब्ध, तीसरे हैं क्रियामाण। ये तीन तरह के कर्म दुनिया के अंदर है। पहले बताए थे सिंचित। व्यक्ति का स्वभाव तो है, सुख तो मनुष्य की स्वाभाविक स्थिति है, सहज स्थिति है। सुकर्म करना स्वभाव है, सुकर्म करना स्वभाव है। इसलिए सुख प्राप्त कर, करने के लिए ये स्वाभाविक है। कष्ट दुख में होता है, दुख से ही लोग डरते और घबराते हैं, इसी से छुटकारा हर कोई पाना चाहता है। इसलिए दुखों का विवेचन आपके साथ इस समय पर करना उचित होगा। आरोग्यवर्धक जो शास्त्र है और चिकित्सा शास्त्र है, ये दो अलग-अलग शास्त्र हैं। इसी प्रकार सुख दुख के भी दो अलग-अलग शास्त्र हैं। सुख वृद्धि के लिए धर्माचरण करना चाहिए, जैसे कि स्वास्थ्य वृद्धि के लिए पौष्टिक भोजन का सेवन करना चाहिए। दुख निवृत्ति के लिए रोग का निवारण और उसका निदान, चिकित्सा जानने की आवश्यकता है। कर्म की गहन गति की जानकारी प्राप्त करने से दुखों का मर्म समझ आ जाता है। मैं फिर से बोल रहा हूं, अगर आप कष्टों का निवारण करना चाहते हैं तो रोग का निवारण आपको करना पड़ेगा। नहीं जी, डॉक्टर को पैसे देकर के ठीक करा लेंगे। आज आदमी पैसे की, मैं उसको क्या शब्द कहूं, पैसे को आज अपना बहुत बड़ा हिमायती मान रहा है और उसकी हिमायत कर रहा है। वो कह रहा है अब तो रोग के कारण को, यानी कि भोग को कितना ही कर लीजिए, उसमें कोई कमी मत करिए, बाद में दवाई लेकर के ठीक कर लेंगे। स्थिति को मेंटेन करके रखना पड़ता है। अपनी जो स्वास्थ्य की स्थिति है, उसको बराबर बना करके रखना पड़ता है। दुखों के कारण को छोड़ देने से सहज ही दुखों की निवृत्ति हो जाती है। दुख के भी तीन ही प्रकार जो मैंने पीछे बताए थे, दैविक, दैहिक और भौतिक, ये दुख आपको बताए थे जो मन को होते हैं। जैसे चिंता, आशंका, क्रोध, अपमान, शत्रुता, विछोह, भय, शोक, ये दैहिक दुख से होते हैं। जो शरीर को होते हैं, जैसे रोग, चोट लगना, आघात पहुंचना, विष खा लेना, ये प्रभाव होने वाले कष्ट हैं जो भौतिक रूप में, दुख के रूप में हमको मिलते हैं। अचानक अदृश्य रूप से अचानक हम पर किसी तरह का हमला हो गया, जैसे भूकंप आ गया, दुर्भिक्ष आ गया, अनावृष्टि हो गई, महामारी आ गई या किसी से लड़ाई हो गई। ये तीन ही प्रकार दुखों की वेदना को मनुष्य को प्रताड़ना के रूप में झेलना पड़ता है और व्यक्ति को इन दुखों को पाते हुए, तड़पते हुए देखा गया है। दोबारा से बोल रहा हूं, आप किसी को दुख दे रहे हैं और वो आपसे कमजोर है, परंतु दुख दे करके आपको सुख नहीं मिलेगा। दुख दे करके आपको सुख नहीं मिलेगा। अगर वो व्यक्ति सही है और उस समय पर आवेश में आकर के आपने उसको दुख दिया, तो आपकी अंतरात्मा आपको कचोटेगी और कहेगी कि तुमने निर्दोष को दुख दिया है। दैविक दुख मानसिक कष्ट के रूप में पैदा होते हैं और उनके कारण, जो पैदा होने का कारण है, वो सोच में पाप को घुस जाना है। हमारी सोच के अंदर पाप का आकर के लिप्त हो जाना है। स्वेच्छापूर्वक तीव्र भावनाओं से प्रेरित होकर के जो पाप किए जाते हैं, मैं दोबारा से बोल रहा हूं और ठीक से समझ लेना। ईर्ष्या, कृतघ्नता, छल, कपट, दंभ, घमंड, क्रूरता, इस तरह के जो काम हैं जो स्वार्थपरता से प्रेरित होकर के किए जाते हैं, वो अंत में मानसिक कष्ट बनते हैं और जीव को त्रास देते हैं। वो जीव को त्रास देते हैं। अब सोच करके देखो, मैंने कहा ईर्ष्या, द्वेष, छल, दंभ, ये घमंड, ये जो चीजें हैं किसमें नहीं है? अगर आप में है तो भाई मानसिक दुख तो झेलने ही पड़ेंगे, मानसिक दुख तो झेलने ही पड़ेंगे। और ये आए कहां से? हम दूसरे को बढ़ता हुआ देख करके उसको गिरा हुआ देखना चाहते हैं, इसके कारण ईर्ष्या होती है। परंतु क्या आपके ईर्ष्या कर लेने से कोई गिर जाएगा? आप स्वयं अपने लिए मानसिक दुख पैदा कर लेंगे। आप अपने लिए खड्डे खोद रहे हैं। जितने भी खड्डे हैं ये सब मानसिक हैं और जो और किसी के लिए नहीं, अपने लिए आप खोद रहे हैं। इसलिए बहुत जरूरी यह है कि इन मानसिक कष्टों से अपने आप को सुरक्षित रखा जाए। इन मानसिक कष्टों से अपने आप को सुरक्षित रखा जाए। अब सुरक्षित रखने का क्या तरीका है? यहां ये कहूंगा, अगर आपके अंदर पाप की वृत्तियां आपके विचारों में काम कर रही हैं तो क्रियामान कर्म के रूप में वो कार्य होते रहेंगे, आप उनको रोक नहीं सकते, क्योंकि अंदर विचार के अंदर जब प्रवृत्ति आकर के छा जाती है तो बगैर किए हुए वो अपने आप अपना काम करने लग जाती है। मैं अभी पहाड़ी क्षेत्र में गया, वहां मैंने देखा एक बोरिंग किया। जब बोरिंग किया तो पानी अपने आप उबल करके बाहर आने लगा। नल में, हैंडपंप में हत्ती मारने की, हैंडल को चलाने की जरूरत नहीं थी, वो अपने आप चल रहा था, पानी अपने आप चल रहा था, जबकि उस पर वो लगा था, मशीन भी लगी थी, परंतु पानी अपने आप चल रहा था। अब मैं कह रहा हूं, क्या वहां मशीन की जरूरत थी? जब पानी अपने आप ही चल रहा है तो मशीन की जरूरत नहीं थी।
ऐसे ही मैं भी कह रहा हूं, विचार अपने आप चलने लग जाता है, आर्टिजन वेल की तरह से अपने आप चलने लग जाता है, प्रवाह के रूप में उसको चलाना नहीं पड़ता है। और आप देखते होंगे जहां धरती पर पानी पानी छाया रहता है, फसल को पाने के लिए पानी की बहुत जरूरत है। फसल पानी के बगैर नहीं हो सकती। किसान कितनी मेहनत करके धरती से पानी को निकालता है। अब मैं फिर से कह रहा हूं, वो जरूरत के अनुसार उसको देता है। अगर जरूरत से ज्यादा पानी मिलेगा तो वो फसल गल जाएगी, बढ़ेगी नहीं। ऐसे ही जीवन की फसल को मैं कह रहा हूं, सफलता के लिए ईर्ष्या करना बहुत जरूरी है, परंतु सफलता इसलिए ईर्ष्या की जाए कि दूसरा क्यों बढ़ रहा है, मुझे बढ़ना चाहिए था। तो जरूरत से ज्यादा की गई इच्छा आदमी को पतन और नरक में लेकर के जाती है और उसके स्वभाव में आकर के बैठ जाती है और उससे वैसे ही कर्म को कराती है। मैं आप लोगों से कह रहा हूं, कुविचारों के कारण जो वातावरण बनता है वो हमारे इस मस्तिष्क के अंदर घुमड़ता रहता है, दौड़ता रहता है और इससे दम घुटता रहता है, चेतना का दम घुटता रहता है। जिस प्रकार धुएं के कारण दीवार काली पड़ जाती है या तेल के पीपे पर कपड़ा लगा हो तो वो गंदा हो जाता है, आत्मा का जो स्वतः स्वभाव है वो पवित्र है, वो अपने ऊपर इन पाप मूलक विचार प्रभावों को जमा हुआ नहीं चाहती, जमवाना नहीं चाहती, वो अपने ऊपर ये कलमसों को नहीं लगवाना चाहती। आप सोचो, आपके ही कपड़े तेल में भीग जाएं, पानी में भीगने को नहीं कह रहा, वो तो सूख जाएंगे, अपने आप पानी चला जाएगा, परंतु तेल में अगर भीग जाएं तो वो सूखेंगे नहीं, नहीं सूखेंगे। उन कपड़ों को अपनी मूल स्थिति में लाने के लिए कितना साबुन रगड़ना पड़ेगा और कितनी मेहनत करनी आपको पड़ेगी, तब कहीं जाकर के वो तेल छूटेगा। कुचक्र मूलक कुचक्र मूलक जो प्रभाव है, जो कुविचार है, उनका जमा हुआ प्रभाव व्यक्ति को इतना बेचैन किए रखता है, इतना उतावला कर किए रखता है कि आदमी पाने की ललक में अब बगैर चलाए अपने आप चलने लग जाता है। कहां कहा मैंने? इंद्रिय भोग और लोभ। इंद्रिय भोग और लोभ, इनके लिए अपने आप चलने लग जाता है। पेट में हानिकारक वस्तुओं के जमा होते रहने से, लगातार जमा होते रहने से, मैंने कहा अपने आप चलता है। जब बुराइयां उसके अंदर जमती हुई चली जाती हैं तो उसका स्वास्थ्य खराब हो जाता है, क्योंकि पेट खराब हो जाता है। पेट की स्थिति जो सामान्य स्थिति है, जो ईश्वर प्रदत्त या प्रगति प्रदत्त है, वो नहीं रह जाती। उसमें अस्वाभाविक तत्व आकर के जमा हो जाते हैं और उसके कारण उसकी स्थिति वो पैदा हो जाती है। अंदर से देखो, लोभ के यानी कि पैसे के प्रति विचार और अपनी इंद्रिय सुखों के प्रति विचार व्यक्ति के अंदर हर वक्त घुमड़ते रहते हैं। जैसे कुहासा सर्दी के दिनों में वायुमंडल में छाया रहता है, उसी तरह का एक कुहासा हमारे अंदर भी बरसता रहता है और तीव्र इच्छा से जानबूझ करके वैसे ही कर्म हमसे करा लेता है। अंदर से देखना, जैसी तीव्र इच्छा आपके अंदर पैदा होती जाती है, वैसा ही प्रभाव आपके ऊपर पड़ता हुआ चला जाता है, मजबूर करता है। जैसे कपड़ा तेल को पी लेता है, वैसे ही मन उस कीचड़ को पीना शुरू कर देता है और उसमें लिप्त होता हुआ चला जाता है। सोच करके देखो, हम इतने आतुर होकर के रहते हैं, उसके लिए इतने आतुर होकर के रहते हैं कि उसी को पाना चाहते हैं। भीतर उस पाप का भार बढ़ता जाता है और उस भार को हटाने के लिए अत्यंत व्याकुल, अत्यंत व्याकुल हमारी अंतर चेतना हो जाती है। बाहरी मन स्थूल बुद्धि को जमा करता रहता है और उस अदृश्य प्रक्रिया का कुछ भी पता उसको नहीं लगता, कुछ भी पता उसको नहीं लगता। अंतर्मन चुपके ही चुपके ऐसे अवसर एकत्रित करने लग जाता है कि वो जो भार बढ़ता चला जा रहा है उसके ऊपर वो हटे। मैं फिर से कह रहा हूं, आदमी की सोच का बोझ इतना ज्यादा है कि पदार्थ का बोझ उतना नहीं है, पदार्थ का बोझ उतना नहीं है। काम का बोझ इतना है कि आदमी बेचैन हो जाता है, अपने मानसिक संतुलन को खो बैठता है। किसके कारण? उस बोझ के कारण, विचारों के पाप के बोझ के कारण उसको झेल नहीं पाता। जैसे शरीर पर बोझ रखा जाए, सिर पर बोझ रखा जाए, तो वो शरीर को महसूस होता है, उसको बोझ लगता है, उठाना पड़ता है उसको। ऐसे ही जिम्मेदारियों का जो बोझ होता है वो मन को उठाना होता है। शरीर के बोझ से ज्यादा बोझ उस मानसिक का होता है। मैं फिर से कह रहा हूं, आदमी सच को देखो, देख करके, झांक करके, आपको कभी आपसे अपने आप से बोझ लगा क्या? आपको आपके शरीर से बोझ लगा क्या? परंतु मैं दूसरी तरफ समझाने के लिए इस बात को बोल रहा हूं, कभी कभी बच्चा आपको बोझ लगने लग जाता है, अपनी पत्नी आपको बोझ लगने लग जाती है। जब तरह तरह के मानसिक दबाव व्यक्ति के ऊपर डाले जाते हैं तो उन दबावों के कारण व्यक्ति उनसे बोझ मरने लग जाता है। अब दोबारा से कह रहा हूं, अपनी इच्छा की पूर्ति के लिए व्यक्ति उन कर्मों को तो करता है, परंतु अंतर चेतना क्योंकि उनको स्वीकार नहीं करती, इसलिए उनके बोझ से बोझ मरता है, उसको बोझ लगता है उन सब में। है का ये बाह्य मन की बात जो बुद्धि के साथ जुड़ा हुआ है, वो उसी तरह की वृत्तियों को, जो मन की वृत्तियां हैं, उनको पूरा करने के लिए तरह तरह के भोग, शोक, इच्छाएं, उन सबको करता रहता है और उनको पाना चाहता है, पूर्ति करना चाहता है। ये स्थिति उसकी बनी रहती है और स्थिति बने रहने के कारण अंतर्मन चुपके ही चुपके एकत्रित हुए जो अंदर पाप हैं, उस भार को हटाने की तरकीबें ढूंढने लग जाता है। जब वो तरकीबें ढूंढने लगता है तो अपमान, असफलता, विछोह, शोक, दुख, ये सब प्रकट होने लग जाते हैं, छोड़ने के, छोड़ने के। अब मैं ये कह रहा हूं, अगर व्यक्ति अपने आप से ही अपने अंतर मन का साथ दे, व्यक्ति अपने आप से ही अपने अंतर मन की स्थिति का साथ दे और उनको छोड़ने के लिए तत्पर हो जाए, बुद्धि और मन दोनों उसके लिए काम करने लगे, तो जो हमारी अंतर चेतना है, मैं फिर से कहता हूं, अगर ईश्वरीय शक्ति या जिसको आप यमराज कहते हैं, वो कहता आपका समय पूरा हो गया, अब आपको छोड़ना पड़ेगा, तो आप पर कितना जोर पड़ेगा। चलिए, ये तो बहुत बड़ी बात है। अगर आपसे किसी भी त्याग को कहा जाए कि आप लोभ को छोड़िए, तो देखिए आपको कितना दर्द होगा, कितना दर्द आपको होगा। त्याग के नाम पर जो कुछ भी आप करना चाहते हैं उसमें आपको बड़ा कष्ट होता है। लेना बहुत अच्छा लगता है, पर लिए हुए में से ही देना पड़े तो बड़ा जोर पड़ता है, बहुत जोर पड़ता है। अब सच को ये देखो, सच को ये देखो, कितने सारे बोझ आज हमारे कुकर्मों के कारण हमारे ऊपर लदे हुए हैं। जहां व्यक्ति अपमान, असफलता, विछोह, शोक, दुख, इन अवसरों को वह कहीं से एक एक दिन किसी प्रकार खींच खींच करके लाता है, ताकि इन दुर्भावनाओं का, पाप संस्कारों का, इन अप्रिय परिस्थितियों का किसी तरह से समाधान हो जाए, किसी तरह से समाधान हो जाए। शरीर द्वारा किए गए हुए पाप कर्म, जिनमें चोरी, डकैती, व्याभिचार, अपहरण, हिंसा, ये सब मन के प्रमुख दोष हैं। हत्या करने से हाथ को कोई स्वार्थ नहीं होता, वरन मन के आदेश की पूर्ति करता है। इसलिए इस प्रकार के कार्य जिनके करते समय इंद्रियों को सुख ना पहुंचता हो, मानसिक पाप कहलाते हैं। ऐसे पापों का फल मानसिक दुख होता है। स्त्री, पुरुष आदि प्रियजनों की मृत्यु पर, धन के नाश हो जाने पर, लोक निंदा मिलने पर, अपमान को सहने पर, पराजय की और असफलता का मुकाबला करने पर और व्यक्ति को दरिद्रता, ये मानसिक दुखों के रूप में काम करते हैं। इनसे मनुष्य की मानसिक वेदना उखड़ पड़ती है, शोक संताप उत्पन्न होता है, दुखी होकर वो रहता, रोता और चिल्लाता है, आंसुओं को बहाता है, अपने सिर को धुनता है। इससे वैराग्य के भाव उसके अंदर पैदा होने लग जाते हैं और भविष्य में अधर्म ना करने और धर्म में प्रवृत्त रहने की प्रवृत्ति बढ़ने लग जाती है।
देखा गया है कि मरघट में स्वजनों की चिता रचते हुए कैसे भाव पैदा होते हैं, कैसे कैसे भाव पैदा होते हैं। जब उनके शरीर को चिता पर रख कर के आग दी जाती है तो कैसी कैसी टीस तड़फन के रूप में अपने अंदर पैदा होती रहती है। जीवन का सदुपयोग करना चाहिए। धन नाश होने पर मनुष्य भगवान को पुकारता है। पराजित और असफल व्यक्ति अगर उसका घमंड चूर हो जाता है, नया महसूस करता है क्योंकि वो नशा उतरता है, होश में आता है और बात करता है। मानसिक दुखों का एकमात्र उद्देश्य मन में छिपे हुए ईर्ष्या, कृतघ्नता, स्वार्थपरता, क्रूरता, निर्दयता, छल, कपट और घमंड के जो विचार होते हैं उनकी सफाई करना है, उनकी सफाई करना है। मैं बड़े ही आत्मित आत्मीयता के साथ मैं आपसे कह रहा हूं, दुख इसलिए आते हैं कि आत्मा के ऊपर जमा हुआ जो प्रारब्ध है वो कर्मों के नाश का, पाप का संस्कार उसके अंदर से निकल जाए। पीड़ा और वेदना की धारा उन पूर्वकृत प्रारब्धों कर्मों को, निकृष्ट संस्कारों को बोने के लिए प्रकट होती है। मैं यहां एक बात कहना चाहूंगा, अगर इस पाप से आप बचना चाहते हैं तो क्या करें? आप सवेरे उठते हैं, रात की नींद से जगते हैं, तो जगने के बाद आपका पहला काम होता है पूरी रात्रि के जितने मल इकट्ठे शरीर में हुए हैं उनका वेग आपके ऊपर, आपकी चेतना के ऊपर अपने प्रभाव को डाल रहा होता है। आप पेशाब करते हैं, आप मल विसर्जन करते हैं, आप दांत मांजते हैं, आप और कोई इस तरह के काम करते हैं, शरीर को साफ करते हैं, शरीर को साफ करते हैं, पेट को भी आप साफ करते हैं, पेशाब को निकाल करके भी आप पेट को साफ करते हैं और मलमूत्र दोनों से ही आप शरीर पेट को साफ करते हैं। सफाई किसकी? गंदगी की, गंदगी की।
जब साफ होते हैं तो हल्के होते हैं। दूसरा है नहलाना। पहला है सफाई करना, दूसरा है नहलाना। नहलाने से मतलब क्या है? आप शरीर को तो साफ करते हैं, नहलाते मन को हैं, मन को नहलाते हैं। सच को देखो, पेट अगर खाली होता है तो कितना हल्का होता है। जिनको बदहजमी नहीं है उनको ये पता होगा पेट के हल्केपन का। शरीर में कुंठा नहीं रहती है, जकड़न नहीं रहती है, व्यक्ति खुला होकर के काम को करता है अगर शरीर साफ होता है। मन साफ होता है तो मन में भी एक तीव्रता आती है, मन भी काम पर जमता है, लगता नहीं कह रहा हूं, उस पर जमता है। जिस तरह से सूर्य की धूप किसी एक जगह पर लगातार डाली जाती है तो उतना परिक्षेत्र अपने आप गर्म होने लग जाता है, गर्म होने लग जाता है। उसमें छुपी हुई नमी अपने आप निकलना शुरू कर देती है। जो नमी उसमें समाई है वो निकलना शुरू कर देती है। ठीक इसी तरह से जो हमारे पाप कर्म हैं, जब हम भी उस सच्चाई पर चलते हैं तो वो पाप कर्म निकलने लग जाते हैं। मैं आपसे आत्मिक निवेदन कर रहा हूं, इन पापों को मिटाना है। अगर नहीं मिटाया तो ये हमें मिटा देंगे। शरीर के रोग शरीर को खा जाते हैं, मन के पाप मन को खा जाते हैं, आत्मा के कसाय कलमस आत्मशक्ति को, आत्मचेतना को खा जाते हैं। इसलिए इनकी सफाई नितांत आवश्यक है। शरीर कर्म करने का कार्य करता है। जैसा अभी कुछ देर पहले कहा था, एक चोर चोरी करता है, बताओ उसमें हाथ का क्या दोष है, आंख का क्या दोष है? इनका तो कोई दोष नहीं है। उसने अपनी इच्छा पूरी की है, इसलिए दोष किसका है? अंत में जाकर के वो मन के ऊपर जम जाता है।
दोष मानसिक पापों का ही है जो हमारी मनोवृत्ति इस तरह की बनी रहती है और हम बुराई की तरफ को चलते हुए रहते हैं। इसलिए अपने उत्तरदायित्व को समझिए, अपनी जिम्मेदारी को समझिए। अगर आज मेरे में कोई कमी है, आज मैं दुख पा रहा हूं, तो उसका जिम्मेदार कोई और नहीं है, मैं स्वयं उसका जिम्मेदार हूं। जब तक उस कारण को मैं नहीं हटाऊंगा तो मैं सुखी नहीं हो सकता, मैं सुखी नहीं हो सकता। अगर मैं सुखी होना चाहता हूं तो उस कारण को मुझको हटाना पड़ेगा जिसके कारण मैं दुखी हूं, उसको हटाना पड़ेगा। छोटी सी कोई बात हो जाए तो हम उसको बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। सहन शक्ति इतनी क्षीण हो चुकी है कि हम उसको सह नहीं पाते हैं। सोचो, ऐसी अवस्था में आदमी की क्या स्थिति पैदा होगी। आत्मिक निवेदन के साथ आपसे कह रहा हूं, जो आप अपने आप को बनाना चाहते हैं वो आपको बनाना ही होगा। जो आप अपने आप को बनाना चाहते हैं वो आपके ही हाथ में है, किसी दूसरे के हाथ में नहीं है, अपने ही हाथ में है। इसलिए आपको बनाने के लिए आपको उस तरह का कार्य करना होगा। ये आज भौतिक बुराइयों के बारे में आपसे कहा, कल दैविक के बारे में कहूंगा, समझाऊंगा। आज की बात को मैं ये कहते हुए, आज शिव विहार से सविता का जन्मदिन है, मेरे पास उसकी सूचना आई थी कल, और आप सबसे कहूंगा उसका दीर्घ जीवन हो। बड़ी उतावली रहती है कि कितनी जल्दी मैं अपने पापों को उतार लूं और अपने जीवन को पवित्र बना लूं। ऐसी उत्सुकता सबके अंदर आ जाए कि हम जल्दी से जल्दी बुराई को फेंक दें। आप देखते होंगे दस्त इसलिए ही लगते हैं जब शरीर उसको सहन नहीं कर पाता तो उठा करके फेंक देता है, फिर स्वाभाविक स्थिति नहीं रह जाती है, अस्वाभाविक स्थिति पैदा हो जाती है। आपसे निवेदन है कि उस बिटिया को आप सबका भी आशीर्वाद मिले, वो जल्दी से फले फूले खड़ी हो और जीवन के वास्तविक उद्देश्य को, जो दायित्व है, उसको संभाले। आज की बात को संपन्न करते हैं। ओम शांति ही शांति ही शांति ही।